हेलो दोस्तों, आप सभी का Suman ki Rasoi में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं kacche kela ki khichdi। तो चलिए शुरू करते हैं। तो खिचड़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो केले लिए हैं। केले के पीस कर कर उबाल लें। केला को एक सीटी में उबालें। जब केला उबल जाए तो उसको ठंडा करने रख दें। आप ध्यान रखें केला को एक सीटी में ही उबालें। अगर आप केला को ज़्यादा सीटी में उबालेंगे तो वह नरम हो जाएगा, फिर अपन केले को कद्दूकस नहीं कर पाएंगे। केले किस गए हैं। अब खिचड़ी पकाने के लिए मूंगफली सेकते हैं। तो मैंने उसके लिए ली है एक कटोरी मूंगफली। मूंगफली को सेक लें। जब मूंगफली सेक जाए तो मूंगफली को ठंडा कर लें। जब मूंगफली ठंडी हो जाए तो उसके छिलके निकाल लें। चलिए अब खिचड़ी को पका लेते हैं। तो उसके लिए पैन में एक चम्मच घी डालें। घी गर्म हो गया है। अब घी में हरी मिर्च डालें, वन फोर्थ चम्मच राई, वन फोर्थ चम्मच जीरा, आधी चम्मच हल्दी, आधी चम्मच धना, वन फोर्थ चम्मच लाल मिर्च, सिकी हुई मूंगफली डालें। सभी मसालों को अच्छी तरह से मिला लें। स्वाद अनुसार नमक डालें। किसे हुए केले डालें। केले को सभी मसाले के साथ अच्छी तरह से मिला लें। खिचड़ी को एक मिनट तक सेंक लें। आप केले की खिचड़ी को फरारी में खा सकते हैं। केले की खिचड़ी तैयार है। आप kacche kela ki khichdi की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।